Assalamualaikum everyone, welcome back to my channel. Today we are going to recreate this neck design जो कि aina Asif ने पहना था एक शो में और बहुत ही वायरल हुआ था ये नेक। तो आज हम इसका tutorial आपके साथ शेयर करेंगे और इसको बनाते हुए जो प्रॉब्लम्स हुई वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी और आपने वीडियो लास्ट तक देखनी है और लास्ट तक जो प्रॉब्लम्स होती हैं और लास्ट तक ही आपके साथ मैं शेयर करती रहूँगी। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं आज की। ये हमने अपना एक योग टाइप का गले का मेजरमेंट्स ले लेनी है। मोस्टली हमारा गला फाइव इंचज़ की विड्थ रखते हैं हम योग की, आप इससे ज़्यादा भी रख सकते हो अगर आप वाइट पहनना ज़्यादा पसंद करते हो। सेंटर में हमने एक और नेक का मार्क लगाना है थ्री पॉइंट फाइव पे और थ्री इंच हमने रखना है वो नीचे की तरफ, ठीक है। इसके बाद हाफ इंच या आप अपने इंच टेप को उल्टा कर लें तो टू मीटर बनता है, टू सेंटीमीटर का ये निशान बनता है, वो आपने लगा लेना है। ये हम इतने एहतमाम से इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये हमारा ऊपर नज़र आएगा। तो इसको लगाने के बाद हमने अपने योक के साथ भी इसी लाइन को मैच कर लिया है। इसके बाद हमने इसकी आउट साइड पे ड्रा किया लाइन और हाफ इंच का मार्जिन रख के हमने एक की टाइप सा ना होल टाइप सा एक ड्रॉप शेप ड्रा करनी है। तो ये हमने हाफ इंच का मार्जिन क्यों रखा है ये भी मैं आपको बता दूंगी वीडियो में साथ साथ। तो इसकी कर लेनी है हमने प्रॉपर कटिंग और इसको आपने ज़्यादा चौड़ा रखना है क्योंकि बाद में हमें की होल बड़ा भी करना पड़ सकता है। ये मैंने पहले एक ने नेक काटा था तो उसका मुझे की होल छोटा लगा, जब मैंने दोबारा उसको बड़ा किया तो साइड पे बहुत ही कम बुकरम बची थी, इसलिए मैं इसको ज़्यादा चौड़ा रख रही हूँ बुकरम को इसके होल के साइड में। तो आपने ये इसकी कटिंग कर लेनी है, इस एक्स्ट्रा फैब्रिक इसकी पेस्टिंग को निकाल लेना है। और ये हमारी की जो होल है ये अभी भी बहुत छोटा है। जब मैंने इसको इस तरह से मैच करके देखा जो दोनों कॉर्नर्स को तो ये बहुत ही कम था, तो इसको हमने थोड़ा और बड़ा किया। इसको बड़ा करने के बाद भी मैं सेटिस्फाई नहीं थी, तो मैंने जब इसको स्टिचिंग की है तो फिर मैंने इसको थोड़ा सा और बड़ा किया, लेकिन ये भी ठीक है। मैं ज़्यादा बड़े गले नहीं पहनना पसंद करती तो उस लिहाज से ये बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपने बीच में इतना डिस्टेंस रखना है। जब आपने इसको कपड़े पेस्ट करना है ये डिस्टेंस लाजमी रखना है क्योंकि यहाँ पे हमारी स्टिचिंग के बाद कटिंग होगी। तो ये हमने सिंपली इसको कपड़े पेस्ट करके हमने इसका हाफ निकाल लिया अपनी शर्ट का और इसका भी हाफ निकाल के हमने इसको स्टिचिंग लगा लेनी। सिंपल गले को बनाना है पहले सेंटर से। ये हमारा बुकरम है, इसको सिलाई लगाते हुए हमें बहुत प्रॉब्लम हुई, तो इस जगह पे मैं आपको मशवरा दूंगी, बल्कि लाजमी आपको बोलूँगी कि आपने ये वाली बुकरम सिंपल वाली यूज़ नहीं करनी, आपने वो बुकरम यूज़ करनी है जो मर्दों के कपड़ों में यूज़ होती है ना, बैंड वगैरह बनाने के लिए, कफ वगैरह। हमारी नॉर्मल ज़ुबान में तो इसे मर्दाना चेपी बोल देते हैं।
तो बस आपने वो हार्ड वाली बुकरम यूज़ करनी है, ठीक है। उससे ये आपका गला बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। मुझे देखें, आप देख सकते हैं वीडियो में बहुत प्रॉब्लम्स हुई हैं। मैंने इसको पिन से अटैच कर कर के स्टिचिंग लगाई है, तब भी वो बिल्कुल भी नीट नहीं लगी है, ठीक है। तो लास्ट में आप वीडियो देखेंगे तो आपको वो भी, पर मैं इससे इतना फेडअप हो चुकी थी, मैंने कहा नहीं अब बस ठीक है, जैसी भी लग रही हैं। दो दो तीन तीन दफ़ा मैंने स्टिचिंग्स लगाई हैं, बुकरम हटा के लगाई हैं। तो बस ये काम बहुत ख़राब है, आपने दूसरी बुकरम यूज़ करनी है, ठीक है। ये बहुत ही लाज़मी बात है जो आपने इसमें लाज़मी करनी है इसको बनाते हुए। और बहुत ही ज़बरदस्त प्यारा वाला लुक आता है इस गले को पहनने के बाद, चाहे अच्छा ना भी बने बहुत ज़बरदस्त लुक आएगी। तो आपने ये इस विंटर में लाज़मी बनाना है, ठीक है। तो ये हमने सिंपली कटिंग कर ली, छोटे छोटे कट्स लगा लिए। इसको सीधा करने का तरीका भी मैं बताती हूँ कि ये ऊपर के जो हमारे दो पार्ट्स हैं इनको सीधा कैसे करना है, ठीक है। सब में हमने कट्स लगा लेने, ठीक है, अच्छे तसल्ली से। अगर आपको लगे कि ये कहीं से निकल सकता है तो ना, मैंने क्या किया था, मैंने सिंपल कागज़ से ना उसको जला दिया था कपड़े को, ताकि वो निकले ना कॉर्नर से। बिल्कुल कॉर्नर से अक्सर कपड़ा ख़राब हो जाता है, हम निकालते हैं तो। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये बुकरम ने मुझे तंग किया तो मैंने उतार के फेंक दिया बुकरम को, ठीक है। आपने को भी तंग करे ना तो उतार के फेंक देना। बाकी किसी भी यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि आपने वन इंच तक ना इस कपड़े को, इस बुकरम को रखना है। ये वन इंच से कम रह गई है तो मुझे अच्छी नहीं लग रही थी। आपने वन इंच का डिस्टेंस रखना है। और इसको अब सीधा मैं करने का आपको तरीका बता रही हूँ कैसे सीधा करना है। सिंपली आपने कोई बारीक सी चीज़ लेनी है, उससे सीधा करना है जिससे जो इसमें फिट आ जाए। और ये बुकरम को मैंने हटा दिया क्योंकि चिपक तो वो रही नहीं थी, तो उतार के फेंक दिया, मुझे गुस्सा बहुत आया था उस पर। सिंपली हमने इसको इस तरह स्पेस करना है, ये जो इसके दरमियान में इतनी सी जगह है ना, इसमें से हमने इसको पास करना है। यहाँ से पास करने के बाद भी बहुत अच्छी चीज़ है, इसलिए मैं बोल रही थी कि इसको वन इंच तक रखना है ताकि इसमें से इजीली पास हो जाए हमारी ये ऊपर की strips. Well it's not look that bad जितना मुझे बुरा लग रहा था कि ये लगेगा, तो ठीक है, it's not that much satisfying but it's okay. Simple हमने इसको प्रेस कर लिया। अब हम इसके लिए एक डोरी स्टिच करने लगे हैं। इस डोरी की लेंथ आप लंबी भी रख सकते हो और छोटी भी रख सकते हैं। छोटी रखेंगे तो बिल्कुल aina Asif की तरह आपका नेक बनेगा और उसका पीछे से चाहे हुक लगा लें या बटन्स लगा लें। मैंने थोड़ी लंबी रखी है ताकि मैं इसको टाई कर सकूँ। I like this types of necks जिनको पीछे से बंदा टाई कर ले। तो खैर ये मैंने इसके जो पार्ट्स थे उनमें हमने इन डोरियों को अंदर डाल के स्टिचिंग लगा लेनी है।
ठीक है। ये वेलवेट का कपड़ा है, इस पर आप स्टिचिंग लगाओगे तो कोई स्टिचिंग नज़र नहीं आएगी, तो ये बिल्कुल भी फील नहीं होगा आपका। और ये वैसे भी बैक पे चला जाएगा, जब आप इसको टाई करते हो ना तो ये पीछे तक चला जाता है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इससे आपकी बहुत ही अच्छी लुक बनेगी फिर भी। तो ये हमने दोनों को स्टिचिंग लगा ली। अब सेंटर में से हमने दोनों को एक सुई की मदद से इनको बंद कर लिया, इसको हमारा होल शेप को। ये इस तरह की कुछ लुक बन रही है। इसको पीछे से आप टाई कर लो, चाहे मर्ज़ी आपकी गर्दन मोटी हो पतली हो जैसी भी हो, आप इसको इजीली टाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये इसकी फाइनल लुक है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा और सब्सक्राइब भी कर लें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।